नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Yojana online for you पर। दोस्तों, आज फिर आपके सामने एक महत्वपूर्ण जानकारी लेकर हाजिर हुए हैं। अगर आप भी संविदा कर्मी हैं, संविदा पर कार्य करते हैं, तो दोस्तों इस वीडियो को पूरा वॉच करिएगा। दोस्तों, संविदा कर्मियों के अब अच्छे दिन आने वाले हैं, क्योंकि सरकार द्वारा घोषणा कर दी गई है आंगनवाड़ी, शिक्षा मित्र, रसोईया और आशा जो सभी धरना प्रदर्शन कर रही थी, उन सभी को परमानेंट करने के आदेश सरकार द्वारा कर दिए गए हैं। साथ ही दोस्तों, मानदेय में भी बढ़ोतरी की जाएगी। मैं आपको यहाँ पर डिटेल वाइज जानकारी देने वाला हूँ और विस्तार पूर्वक आपको बताऊंगा कि किस प्रकार से और कैसे सरकार इन संविदा कर्मियों को परमानेंट करने जा रही है। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि परमानेंट होने से पहले कुछ नए नियम भी लागू किए जाएंगे। अब वह नए नियम क्या होंगे उसके बारे में भी मैं आपको यहाँ पर बताऊंगा। तो वीडियो को पूरा वॉच करिएगा, तभी आप यहाँ पर संपूर्ण जानकारी हासिल कर पाएंगे। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि धरना प्रदर्शन काफ़ी लंबे समय से चल रहा है, तो सरकार ने अब उन्हीं सभी की मांगों को पूरा करने के लिए यह एक बड़ा और अहम कदम उठाया है। तो चलिए दोस्तों, विस्तारपूर्वक जानते हैं। निवेदन करते हैं कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। दोस्तों, इसमें ये भी बताऊंगा कि इसमें कितना मानदेय आपका बढ़ने जा रहा है, चाहे आप आंगनवाड़ी कार्यकर्ता हो, शिक्षा मित्र हो, रसोईया हो या फिर आशा हो, यहाँ पर किसका कितना मानदेय बढ़ाया जा सकता है उसके बारे में भी चर्चा होगी। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि सरकार में सरकार की हुई कैबिनेट बैठक, सरकार की हाल ही में हुई कैबिनेट कैबिनेट बैठक के बाद राज्य में संविदा पर कार्य करने वाले, यानी कि जितने भी संविदा कर्मचारी हैं, कार्य कर रहे हैं, बड़ी खुशखबरी निकल कर आ रही है। उन सभी के लिए एक बड़ी खुशखबरी निकल कर आ रही है। और कैबिनेट बैठक में सरकार ने प्रदेश के सभी सरकारी विभागों में कार्य करने वाले संविदा कर्मियों को लेकर अहम फैसला लिया है। यानी कि प्रदेश में जितने भी कर्मचारी हैं, संविदा पर कार्य कर रहे हैं, दोस्तों उनके ऊपर एक अहम फैसला लिया है और वह फैसला हम आपको बता चुके हैं परमानेंट करने का। परमानेंट करने का और मानदेय में बढ़ोतरी करने का। अब दोस्तों मानदेय में कितनी बढ़ोतरी हो सकती है उसके बारे में भी मैं आपको यहाँ पर जानकारी देने वाला हूँ, तो वीडियो को पूरा वॉच करिएगा तभी आप जान पाएंगे। और इसमें जो नए नियम लागू किए जाएंगे वह किस प्रकार के होंगे उसके बारे में भी मैं आपको बताऊंगा कि वह कौन से नियम हैं। दोस्तों फैसले के मुताबिक संविदा पर काम करने वालों की भर्ती से लेकर उनकी सर्विस तक के लिए नियम बनाए जाएंगे। यानी दोस्तों यहाँ पर आपको जो परमानेंट किया जाएगा इन पर तो वे नियम लागू होंगे ही, लेकिन जो अलग से नई भर्ती निकाली जाएगी संविदा कर्मियों की, उसमें भी यह नए नियम लागू किए जाएंगे, मान्य रहेंगे। नहीं दोस्तों आगे जानकारी दी गई है। बता दें कि राज्य सरकार ने contractual appointment to civil post rule 2021 को मंजूरी दे दी है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर जो यह नियम है आप देख सकते हैं, जान सकते हैं, ये नियम है contractual appointment to civil post rule 2021 को मंजूरी दे दी है। माना जा रहा है कि आने वाले दिनों में संविदा पर काम करने वाले जितने भी कर्मचारी हैं, कर्मचारियों की नियुक्ति और सेवा शर्तें तय हो जाएंगी। यानी कि यहाँ पर पहले कोई भी संविदा कर्मियों का नियम नहीं था, लेकिन अब हाल ही में सरकार ने कैबिनेट बैठक में यह एक बड़ा कदम उठाया है और उनके लिए नए नियम को भी मंजूरी मिल गई है। अब इस नए नियम से क्या-क्या लाभ होंगे और किस प्रकार से यह मान्य होंगे वे भी दोस्तों आप यहाँ पर जान लीजिए। बताया गया है कि वहीं वर्तमान में यानी कि हाल ही में काम कर रहे संविदा कर्मियों को जो वेतन दिया जाता है उसमें भी बढ़ोतरी की जाएगी। यानी कि जो वेतन आपको वर्तमान में मिल रहा है उसमें भी बढ़ोतरी आपकी की जाएगी और संविदा कर्मियों को परमानेंट भी किया जाएगा।
वहीं दोस्तों, कितना परमानेंट यानी कि कितना वेतन बढ़ाया जाएगा उसके बारे में भी मैं आपको बताऊंगा। साथ ही मैं आपको बता दूं कि करीब एक लाख संविदा कर्मी, एक लाख संविदा कर्मियों को मिलेगी राहत। जी दोस्तों, यहाँ पर राज्य में करीब एक लाख संविदा कर्मी हैं जो संविदा पर कार्य कर रहे हैं, उनको यहाँ पर लाभ मिलने जा रहा है। गौरतलब है कि राज्य सरकार के अलग-अलग विभाग में, जी हाँ दोस्तों, जैसे कि मैंने आपको बताया है कि आंगनवाड़ी कार्यकर्त्री और आपकी शिक्षा मित्र, रसोइया, आशा, इन सभी विभागों में, अलग-अलग विभागों में यानी कि एक लाख से अधिक संविदा कर्मी हैं जो संविदा पर कार्य कर रहे हैं, जिनके लिए सभी यानी कि जिनके लिए भी इस तरह से यहाँ पर जो फैसला है वह लिया गया है। यहाँ पर बताया गया है कि जिनके लिए किसी भी तरह के कोई नियम नहीं है, इनके जो हाल में कोई नियम नहीं है, लेकिन आगे जो नियम पारित किया गया है वह आगे मान्य होगा। अभी तो यह नियम मान्य नहीं किया है, लेकिन इसको मंजूरी मिल चुकी है। ऐसे में लंबे समय से कर्मचारी सर्विस और वेतन को लेकर नियम बनाने की मांग कर रहे हैं। जितने भी संविदा कर्मी हैं धरना प्रदर्शन कर रहे हैं कि उनके लिए कोई नियम बनाया जाए जिससे कि उनको परमानेंट भी किया जाए और मानदेय में बढ़ोतरी भी की जाए। तो अब उनकी मांगों को भी पूरा कर दिया गया है। वहीं समय समय पर संविदा कर्मियों ने आंदोलन भी किया है। जी हाँ दोस्तों, ये आप सभी जानते भी हैं, अगर आप संविदा कर्मी हैं तो आपने भी धरना प्रदर्शन किया होगा, आंदोलन किया होगा अपनी मांगों को लेकर। तो उन मांगों को ही देखते हुए सरकार ने यह नियम बनाया है और इस नियम के ही चलते बड़ा लाभ आगे आपको दिया जाएगा। जो हाल ही में कर्मचारी हैं, कार्य कर रहे हैं, उनको तो लाभ मिलेगा ही, उनको उनके लिए तो यह नियम लागू होंगे ही, लेकिन जो सरकार द्वारा अलग से नई भर्ती निकाली जाएगी, नई भर्ती में भी यह नए नियम मान्य होंगे। तो ऐसे में सरकार ने संविदा कर्मियों की मांगों पर ध्यान देते हुए कैबिनेट सब कमेटी का गठन किया था, जिसकी रिपोर्ट के आधार पर अब कार्मिक विभाग ने contractual appointment to civil posts rule 2021 बनाए हैं। यानी कि दोस्तों यह एक रूल बनाया गया है जो 2022 में मान्य होगा, जिन पर कुछ शर्तों के साथ भविष्य में फैसले ले जा सकते हैं। यानी कि इस नियम के अकॉर्डिंग ही जो भी आगे शर्तें होंगी, जो भी आगे फैसले लिए जाएंगे, वह इस नियम के आधार पर ही लिए जाएंगे, इस आधार पर ही, इस नियम के आधार पर ही लाभ आगे दिया जाएगा। वहीं दोस्तों इस बारे में चिकित्सा मंत्री प्रसादी लाल मणि मीणा ने का बताया है कि सेवा नियम बनाने के बाद एक लाख से अधिक जो संविदा कर्मी हैं, संविदा कर्मियों को नियमित करने का रास्ता साफ हो जाएगा। यानी कि दोस्तों, यह नियम बनाने के बाद जो नियम है यह केवल अभी लागू नहीं हुआ है, बल्कि पारित किया गया है, इनकी इसको मंजूरी मिल चुकी है। लागू होते ही यहाँ पर बता है कि जितने भी संविदा कर्मी हैं जो मांग कर रहे हैं, धरना प्रदर्शन कर रहे हैं, तो दोस्तों उनके लिए परमानेंट करने का रास्ता साफ हो जाएगा और मानदेय में भी बढ़ोतरी होगी। उन्होंने कहा है कि सभी विभागों में कार्यरत यानी जो कार्य कर रहे हैं संविदा कर्मियों के लिए एक सामान्य सेवा नियम तैयार कर रहे हैं, जिसके बाद कर्मचारियों को राहत मिलेगी। तो दोस्तों, जितने भी संविदा कर्मी हैं और जो धरना प्रदर्शन कर रहे थे, अब उन सभी को मांगों को पूरा करने सरकार जा रही है और अब आगे उनके अच्छे दिन आने वाले हैं। दोस्तों, सरकार द्वारा माने तो यहाँ पर एक बड़ा उपहार सभी संविदा कर्मियों को दिया जाएगा। हालांकि अभी दिया नहीं गया है, लेकिन जैसे यहाँ पर बताया गया है और कैबिनेट बैठक में यहाँ पर फैसले भी लिए गए हैं, उस आधार पर माने तो, तो दोस्तों संविदा कर्मियों के आगे अच्छे दिन आने वाले हैं। मैं आपकी जानकारी के लिए बताना चाहूँगा कि मैं जो जानकारी आपको दे रहा हूँ, क्योंकि फिर बाद में कमेंट करते हैं कि सर कहाँ की जानकारी है, कहाँ की जानकारी है। तो दोस्तों, यह जानकारी आपकी राजस्थान की है। राजस्थान राज्य में कैबिनेट बैठक हुई है और दोस्तों वहाँ पर एक अहम जो फैसला है वह लिया गया है। तो इस कैबिनेट बैठक में ही यह नियम पारित किया गया है, इस नियम को मंजूरी मिली है। तो दोस्तों, अगर आप राजस्थान राज्य से ना होकर अगर किसी अदर राज्य से हैं, हरियाणा, पंजाब, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, जिस भी आप राज्य से हैं, तो आप हमें सीधा कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट कर सकते हैं। और अगर आपको कोई भी सवाल है तो दोस्तों आप हमें सवाल कर सकते हैं, हम आपके सवाल का जवाब ज़रूर देंगे। इस चैनल के माध्यम से आपको भर्ती से रिलेटेड और योजनाओं से रिलेटेड सही समय पर सही सटीक जानकारी दी जाती है। आपको किसी भी प्रकार का भ्रमित नहीं किया जाएगा। दोस्तों, अगर आप जानना जानना चाहते हैं कि आपको सही समय पर सही जानकारी मिल सके तो आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा दोस्तों, बेल आइकन को प्रेस करिएगा। निवेदन यही करेंगे जाते जाते कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करिएगा, क्योंकि काफ़ी व्यक्ति अपने परमानेंट को लेकर और मानदेय को लेकर काफ़ी परेशान हैं, उनको भी यह जानकारी मिल सके और वह भी राहत की सांस ले सके। तो अब मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत।